Hello Everyone, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, इग्नू ने एमकॉम का सारा जो कोर्स स्ट्रक्चर होता है, सिलेबस वगैरह, वो सभी कुछ अपडेट कर दिया है। आज हम बात करेंगे ऐसे स्टूडेंट्स के बारे में जिसने इग्नू में जनवरी 2022 Session में न्यू एडमिशन लिया है एमकॉम कोर्स में। तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों, ऐसे बच्चे जो इग्नू में एमकॉम में ऑलरेडी एडमिशन ले चुके हैं इनिशियल स्टेजेस में। अब इनिशियल स्टेजेस से मेरा मतलब है जिस टाइम इग्नू के एडमिशन स्टार्ट हुए थे, अगर उसी के स्टार्ट होने के कुछ ही दिनों के अंदर अगर आपने एडमिशन लिया है इग्नू में, तो आपने ओल्ड स्ट्रक्चर कोर्स में लिया है, तो वो आपका चेंज होगा। उसके लिए क्या आपको करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। प्लस काफ़ी टाइम से इग्नू का जो एडमिशन पोर्टल है उसमें एमकॉम कोर्स का ऑप्शन नहीं आ रहा था। अब हाल फिलहाल में ऑप्शन आना शुरू हो गया है। हो सकता है अभी भी ऑप्शन नहीं आ रहा हो, लेकिन ये चीज़ अपडेट हो जाएगी आपके पोर्टल में, जल्द ही एमकॉम का ऑप्शन आ जाएगा। एमकॉम जनरल की मैं बात कर रहा हूँ। अच्छा, सबसे पहले हम उन बच्चों की बात करते हैं जो ऑलरेडी इग्नू के एमकॉम ओल्ड कोर्स में एडमिशन ले चुके हैं। तो ये ईमेल आपके सामने ओपन है, हमारे ही स्टूडेंट ने ये ईमेल शेयर किया है, जिसके अकॉर्डिंग ये आपको बताया जाता है कि एमकॉम का जो कोर्स है वो रिवाइज़ कर दिया गया है और जो रिवाइज सिलेबस है एमकॉम का वो जनवरी 2022 Session से इम्प्लीमेंट करा जाएगा। ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा दूसरा ऑप्शन में ये है कि since our admission portal had open by then your application has been receive with the old syllabus course structure which is being discontinued. यानी कि इस बच्चे को जो ईमेल आया है, इसने एमकॉम में एडमिशन लिया है, इनके अकॉर्डिंग कि इस बच्चे को बताया जा रहा है कि आपका जो एडमिशन है वो ओल्ड कोर्स के अकॉर्डिंग हुआ है, इसलिए आपका जो ये वाला एडमिशन है हम लोग कैंसिल करेंगे और जो फीस आपने भरी है उसको हम रिफ़ंड कर देंगे। और आपसे रिक्वेस्ट करी जाती है कि आप दोबारा से एमकॉम कोर्स के लिए अप्लाई करिए। तो एक तो पॉइंट ये हुआ कि जो बच्चे इग्नू के ओल्ड कोर्स स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग एडमिशन ले चुके हैं और उनको ये ईमेल आया होगा, इस ईमेल के अकॉर्डिंग आपका वो जो एडमिशन है वो कैंसिल कर दिया जाएगा और उसकी जो फ़ीस है वो रिफ़ंड कर दी जाएगी जिस बैंक से आपने पेमेंट करी है। अगर साइबर कैफ़े से करवाई है तो उन्हीं के अकाउंट में वो रिफ़ंड आएगा। ठीक है। और आपसे ये कहा गया है कि आप न्यू एडमिशन ले लीजिए एमकॉम न्यू कोर्स जो लॉन्च हुआ है उसके अकॉर्डिंग। ठीक है। और एडमिशन लेने का प्रोसीजर सेम ही है, जिस पोर्टल से आपने फॉर्म फिल किया था अपने यूज़र नेम और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करके ही आप अप्लाई करोगे। लेकिन ऐसे बच्चे जिसने ओल्ड कोर्स में एडमिशन ले लिया, पहले उनका एडमिशन कैंसिल होगा, उसके बाद ही वो लोग अप्लाई करेगा। Please apply afresh only after your current application is cancelled. ठीक है, which you can check from your login, जो कि आप लॉगिन अपने पोर्टल से चेक कर सकते हो कि आपके एडमिशन कैंसिल हुआ या नहीं। कैंसिल होने के बाद आप फ्रेश एप्लीकेंट अप्लाई कर सकते हो। ठीक है जी। अच्छा, द रिफंड जो होगा, यानी कि जो बच्चे ने ओल्ड कोर्स में एडमिशन ले लिया, आप उसका एडमिशन कैंसिल होगा, फिर उसको न्यू कोर्स में एडमिशन लेना होगा। तो जो ओल्ड वाला उसने एडमिशन लिया उसकी फ़ीस सात से दस वर्किंग डेज में रिफ़ंड कर दी जाएगी जिस बैंक से आपने पेमेंट करी होगी। ठीक है, एक तो ये पॉइंट हो गया। अब चेंजेस क्या हुए हैं वो मैं आपको बता देता हूँ।
ये देखिए, ये ओल्ड कोर्स स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिसमें फर्स्ट ईयर के ये सब्जेक्ट मेंशन है, इंटरनेशनल बिजनेस वगैरह। अब ये जो ओल्ड कोर्स है इसमें फ़ीस भी देखिए तिरासी सौ रुपये की इसकी फ़ीस है, सोलह हज़ार दो सौ रुपये की फ़ीस है, इक्यासी सौ रुपये पर ईयर, दो सौ रुपये प्रोसेसिंग चार्जेस लगते हैं, तो ये इसकी फ़ीस है। लेकिन अब जो न्यू कोर्स आया है उसमें कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर आएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, सेमेस्टर वन का स्ट्रक्चर ये है, सेमेस्टर टू का स्ट्रक्चर ये है, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशनल थ्योरी एंड बिहेवियर, ये सब सब्जेक्ट्स के नाम हैं। कुछ सब्जेक्ट हो सकता है आपको सेम लगे, कुछ एक दो सब्जेक्ट, बाकी टोटली इन लोगों ने चेंज कर दिया है। ये सेकंड सेमेस्टर के सब्जेक्ट हैं। अब सबसे बड़ा डाउट ये आएगा कि इनके जो एग्ज़ाम है, अब चूँकि यहाँ पे लिखा हुआ सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू, क्या इनके एग्ज़ाम सेमेस्टर वाइज होंगे एम कॉम वालों के? मेरी राय में मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि आपके दोनों सेमेस्टर एक साथ ही कंडक्ट होंगे। अभी भी स्ट्रक्चर चेंज कर दिया, ऑफ कोर्स ये बात है, सिलेबस भी चेंज कर दिया, लेकिन जो एग्ज़ाम होंगे मेरे अकॉर्डिंग सेमेस्टर वन की भी और सेमेस्टर टू के भी एक साथ ही कंडक्ट होंगे। यानी कि जो बच्चा जनवरी 2022 में एडमिशन लेगा उसके एग्ज़ाम मोस्ट प्रोबेबली 2022 दिसंबर में ही कंडक्ट होंगे। लेकिन फिर भी अभी और हम वेट कर लेते हैं। फिलहाल आपको अगर IGNOU में एमकॉम में एडमिशन लेना है, आप अपनी वेबसाइट पर जाकर एडमिशन ले सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, मैंने पोर्टल ओपन कर लिया, मैंने प्रोग्राम टाइप में मास्टर्स चूज़ कर लिया, ओ डी एल चूज़ कर लिया। ये देखिए एम कॉम का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हो चुका है, ठीक है। ये एम कॉम का ही ऑप्शन है, आपके सामने है। पहले ये ऑप्शन नहीं आ रहा था, अब ये ऑप्शन आ चुका है। और as I told you earlier in the video कि इसका जो सिलेबस है और स्ट्रक्चर है वो चेंज हुआ है। यही एक रीज़न था जिसकी वजह से काफ़ी टाइम से ऑप्शन पोर्टल पर नहीं शो हो रहा था। इनिशियल स्टेजेस में शो हुआ था, बट उन बच्चों का एडमिशन कैंसिल होगा और आपको फिर से IGNOU में एडमिशन लेना पड़ेगा एम कॉम में। अगर आपने एम कॉम में एडमिशन पहले ले लिया था जब एडमिशन शुरू हुए थे on the basis of old courses, तो आपको दोबारा से एडमिशन लेना होगा। आपको अपने पोर्टल में पोर्टल पे आना है, लॉगिन करना है, वहीं पर आपको शो होगा कि आपका ये वाला एडमिशन कैंसिल हो गया है और इसकी फ़ीस सात से दस दिन में रिफंड हो जाएगी और अब आप फ्रेश अप्लाई कर सकते हो IGNOU MCom के लिए, ठीक है। तो यही आज की इस वीडियो में अपडेट थी। बाकी असाइनमेंट वगैरह की जो भी अपडेट रहेगी इस न्यू कोर्स की या फिर जो भी फर्दर अपडेट रहेगी एग्ज़ाम वगैरह की, तो उसके ऊपर भी मैं आपको वीडियो के थ्रू इन्फॉर्म करूँगा। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.